नमस्कार साथियों, बजरंग पारिक यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे केस स्टडी फाइल किन बच्चों पर की जाती है उसके बारे में बात करेंगे। ये मेरी फाइल है, देखिए बजरंग लाल, और ये मैं फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट हूँ और ये फाइल मैंने बनाई है। इस फाइल को बनाने के बाद इस पर ये पारदर्शी कवर लगाया जाता है, ये कंपलसरी होता है कवर लगाना। अब हम बात करेंगे इस फाइल के बारे में। अंदर से हम देखें तो ये हमारा फर्स्ट पेज है। इसमें लिखा है ये मेरा परिचय, जैसे नाम हो गया मेरा, पिता का नाम हो गया, कक्षा हो गई, और ये भाई मैंने किस बच्चे पर केस स्टडी की है ये मैंने लिया इस पर। अगला पेज, ये सेकंड पेज है, ये खाली छोड़ना है और इस पेज से स्टार्ट करना है। सबसे पहले हमें प्रस्तावना लिखनी है और फिर केस स्टडी का अर्थ लिखना है। भाई इस अर्थ क्या होता है, केस स्टडी का अर्थ क्या होता है, ये अर्थ लिखना है। फिर फिर केस स्टडी की परिभाषाएं, ये जो परिभाषाएं हैं ये लिखनी होती है, देख लीजिए। केस स्टडी का अर्थ और परिभाषा लिखने के बाद बच्चे का सामान्य परिचय आता है, वो लिखना है। उसका नाम, जन्म दिनांक, उम्र, कक्षा, रुचि, मित्र और पता, यानी वो बच्चा कौन सी गांव में और कौन सी विद्यालय में पढ़ता है उसका परिचय आ गया। फिर उस बच्चे का पारिवारिक परिचय आ जाएगा, उसके पिता का नाम, माता का नाम ये आ जाएगा। और फिर उस बच्चे का पारिवारिक वातावरण कैसा है उसके बारे में आ जाएगा। और फिर पारिवारिक परिवार के जो पड़ोसियों से संबंध है उस बच्चों के प्रति क्या है, माता पिता का बच्चों के प्रति व्यवहार है और बच्चे का माता पिता के प्रति व्यवहार आ जाएगा। फिर हम बच्चे से पूछे गए प्रश्न लिखेंगे कि बच्चे का नाम, बच्चे से हमने कौन से कौन से प्रश्न पूछे थे वो, और ये प्रश्न आ गए, ये हमने बच्चे से प्रश्न पूछे थे। फिर ये भी बच्चे से जो प्रश्न पूछे गए हैं वो है। फिर परिवार से हमने बच्चे के बारे में प्रश्न पूछे ये, और परिवार से जो बच्चों के प्रश्न पूछे थे उसका निष्कर्ष हमने देखा क्या निकला, फिर ये लिखना है। फिर पड़ोसियों से हमने बच्चे के बारे में पूछा था और उसका भी फिर निष्कर्ष निकाला। फिर ये जो परिवार में मनोरंजन के साधन क्या है, इसका शारीरिक स्वास्थ्य कैसा है, इसका व्यक्तित्व कैसा है, ये हमने देखा। फिर इसका दृष्टिकोण, हमने जो केस स्टडी की थी उस बच्चे का ये शैक्षिक विवरण है, शिक्षा का स्तर कैसा है, वो पाँचवीं में कितने परसेंट, कक्षा छः में क्या परसेंट रहे और कक्षा सात में क्या, अब वो बच्चा आठवीं क्लास में पढ़ रहा है, उसकी भविष्य के प्रति योजना क्या है, उस बच्चे की समस्या, जैसे हमने उस हमने जो केस स्टडी किया उस बच्चे का नाम माया है, तो माया की समस्या के क्या कारण है वो देखे हमने। फिर हमने समस्या के जो इस बच्चे की समस्या है उसका समाधान और सुझाव ये देखे, और ये हमारी केस स्टडी की पूरी फाइल कंप्लीट हो गई। और ऐसे ही हमें केस स्टडी की फाइल तैयार करनी है, तो आप ये भी फाइल तैयार कर सकते हैं, इसमें वो नाम पता चेंज कर कर आप ये भी फाइल ऐसे भी तैयार कर सकते हैं। ये बिल्कुल सही फाइल है।